नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। भारत सीरीज जीता, टी ट्वेंटी जीतने का रिकॉर्ड बनाया। कमर्शियल एलपीजी 21 रुपए महंगी, विमान ईंधन सस्ता। सीबीएसई अब दसवीं और बारहवीं में डिवीजन डिस्टिंक्शन नहीं। 2000 के सत्तानवे प्रतिशत नोट लौटे, नौ हजार सात सौ साठ करोड़ अभी बाकी। प्रदेश की पहली central drug testing lab Indore में, 200 से ज्यादा फार्मा कंपनियों को राहत, 15 दिन में मिलेगी रिपोर्ट। बेंगलुरु में अड़सठ स्कूलों को एक ईमेल से धमकी से हड़कंप, स्कूल खाली करवाकर जांच करी। कॉप सम्मेलन में हम कार्बन में कमी में आगे, मोदी जी ने कहा। भारत 2028 में कॉप की मेजबानी को तैयार, ग्रीन क्रेडिट की लॉन्चिंग। तमिलनाडु में ईडी अधिकारी 20 लाख घूस लेते गिरफ्तार। मणिपुर में मैतेई संगठन का तालिबानी फैसला, किशोरी से दुष्कर्म में दो युवकों को मारी गोली, एक की मौत। सनसनीखेज हत्या, नाले में दफनाया शव, बहन से बात करने पर भाई ने बचपन के दोस्त को मार डाला। जलवायु परिवर्तन और अल नीनो के कारण बदला सर्दी का पैटर्न, इस बार गर्म सर्दी, दिन का तापमान 4 से 5 डिग्री तक ज्यादा रह सकता है। चीन का रहस्यमय निमोनिया यूरोप पहुंचा, पर इससे मौत नहीं। अमेरिका में ब्लिंकन बोले, पन्नू की हत्या की साजिश की जांच का भारत का निर्णय अच्छा। इजराइल में फिर से हमले शुरू, 32 की मौत, साल भर पहले मिला था हमास का इनपुट। तमिलनाडु में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, राज्यपाल और सीएम को मुद्दों का हल करना चाहिए। जम्मू कश्मीर और पुडुचेरी में महिला आरक्षण बिल आएगा, शीतकालीन सत्र में 7 नए बिल ला रही सरकार, 37 बिल लंबित। 2 साल में पाकिस्तान बांग्लादेश सीमा को बाड़ लगाकर सुरक्षित किया जाएगा, अमित शाह ने कहा। यूपी में पुरानी पेंशन के लिए हड़ताल करेंगे कर्मचारी। ब्रिटेन में बनी इलेक्ट्रिक व्हीकल पर भारत में आयात शुल्क में माफी चाहती है सुनक सरकार। कश्मीर में सोनमर्ग में 7 इंच बर्फबारी, जोजिला और लद्दाख मार्ग बंद। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।